Hey guys, welcome to the 14th lecture of the chapter Photosynthesis in Higher Plants. मैं Harishu कुमार और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे cyclic and non cyclic photophosphorylation से रिलेटेड कुछ बातें। देखो, साइक्लिक और Non-Cyclic photophosphorylation तो मैंने तुम्हें ऑलरेडी पढ़ा दिया है, तो फिर लेक्चर नंबर 14 का नाम मैंने साइक्लिक और Non-Cyclic photophosphorylation क्यों रखा? क्योंकि साइक्लिक और Non-Cyclic photophosphorylation से रिलेटेड कुछ बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। देखिए, लाइट रिएक्शन, लाइट रिएक्शन के अंडर में ही हमने पढ़ा था क्या, साइक्लिक और Non-Cyclic photophosphorylation, राइट। क्योंकि साइक्लिक और Non-Cyclic photophosphorylation की शुरुआत कब होती है? लाइट से, जब लाइट गिरती है। लाइट गिरती है, याद करो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे, तब जाके तो फोटो सिस्टम जो है वो एक्टिवेट होता है और पूरा रिएक्शन चलता है, Non-Cyclic photophosphorylation में भी और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के टाइम पे भी। Non-Cyclic photophosphorylation में ऑक्सीजन बनता है जो कि बाय प्रोडक्ट है, एटमॉस्फेयर में चला जाता है और बनता है NADPH2, साथ ही साथ ATP। Cyclic photophosphorylation में सिर्फ ATP बनता है। साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में ATP बनता है और Non-Cyclic photophosphorylation में भी ATP बनता है। तो Non-Cyclic photophosphorylation में जब ATP बन ही रहा था तो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में और ATP क्यों बना? ये चीज़ मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन क्यों चलता है और एक्स्ट्रा ये जो ATP है इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, राइट। अब यहाँ ध्यान से सुनिए मेरी बात। मैंने आपको कहा था Non-Cyclic photophosphorylation जो है वो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में होगा, both PS1 and PS2 are functional, ठीक है। मतलब ऐसे थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन जिनमें PS1 और PS2 दोनों फंक्शनल होते हैं उनमें आपको Non-Cyclic photophosphorylation देखने को मिल रहा है, ठीक। अभी के लिए तो आप यही जानते हैं ना। और जो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन है ये कहाँ होता है? Occurs in some thylakoids in which PS2 is absent, यानी कि कुछ कुछ थाइलाकॉइड्स ऐसे होते हैं जिनमें फोटोसिस्टम 2 एब्सेंट होता है, सिर्फ PS1 functional होता है और ऐसे थाइलाकॉइड में चलता है क्या? Cyclic photophosphorylation. इतनी बातें आपको मैंने बता के रखी है, ठीक है। तो अब हम कुछ और चीज़ें जानेंगे, ठीक, Non-Cyclic और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के बारे में। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। चलिए अब मेरी बात को अच्छे से ध्यान से सुनिएगा। अगर आप कुछ कर रहे हो अभी, नोट्स वोट्स बना रहे हो, लिख रहे हो, तो रुक जाओ। ये जो चीज़ मैं अभी पढ़ाने वाला हूँ इम्पॉर्टेंट है, कंसेप्ट है, ध्यान से सुनना। साइक्लिक और Non-Cyclic photophosphorylation के बारे में हम कुछ बातें जानेंगे।
देखो, मैंने यहाँ पे आपके सामने एक क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम बना के रख दिया। आपको पता है जब मैं आपको क्लोरोप्लास्ट पढ़ाया था, टॉपिक का नाम था where does photosynthesis take place, photosynthesis take place in chloroplast, ऐसा आपको कहा गया था जब मैंने वो लेक्चर पढ़ाया था, शायद तीसरा या चौथा लेक्चर था photosynthesis का। तो हमने उसमें क्लोरोप्लास्ट के डायग्राम को अच्छे से स्टडी किया था। याद करो क्लोरोप्लास्ट है हमारा ये, क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट का जो लिक्विड पार्ट है उसे हमने कहा था स्ट्रोमा, राइट। और जो मेम्ब्रेनस पार्ट है यानी कि जो सेंटर में प्रेजेंट है उसे हमने कहा था क्या, ग्रेना, मेम्ब्रेनस पार्ट ग्रेना, ठीक। ग्रेना किससे बना, थाइलेकॉइड से। थाइलेकॉइड क्या है, एक मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है, तो इसीलिए हमने क्या कह दिया, जो मेम्ब्रेनस पार्ट है हमारा वो है ग्रेना, लिक्विड पार्ट क्या है, स्ट्रोमा। ऑलराइट, अब देखिए ग्रेना में मतलब मेम्ब्रेनस पार्ट में थाइलेकॉइड्स जो होते हैं, कुछ कुछ थाइलेकॉइड्स वो आपस में ग्रुप बना के प्रेजेंट होते हैं। थाइलेकॉइड ने क्या किया, ग्रुप बना लिया, तो इसी ग्रुप को हम कहते हैं क्या, याद करो ग्रेना कहते हैं, ग्रेना। स्टैक ऑफ थाइलेकॉइड मैंने पढ़ाया था आपको, जैसे कॉइन के ऊपर एक कॉइन, दूसरा कॉइन, चार, पांचवा, छठा, ऐसे बहुत सारा कॉइन रख दोगे तो एक स्टैक बन जाता है ना, वैसे थाइलेकॉइड का एक स्टैक बन गया, उसे हमने कहा ग्रेना। तो ये जो ग्रेना है स्टैक ऑफ थाइलेकॉइड है, ग्रुप्स ऑफ थाइलेकॉइड है, तो ऐसे थाइलेकॉइड, ऐसे थाइलेकॉइड जो ग्रुप बना रहे हैं और फॉर्म कर रहे हैं किस स्ट्रक्चर को, ग्रेना वाले स्ट्रक्चर को। ग्रेना क्या है, ग्रुप्स ऑफ थाइलेकॉइड, बहुत सारे थाइलेकॉइड। तो ऐसे थाइलेकॉइड जो ग्रेना के डेवलपमेंट में अपना रोल प्ले कर रहे हैं उसे हम कहेंगे ग्रेना थाइलेकॉइड, राइट। ऐसे थाइलेकॉइड जो आपस में ग्रुप बना लिए हैं, राइट, ग्रुप बना लिए हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे, ग्रेना थाइलेकॉइड, ठीक। अब देखिए, अब आप क्लोरोप्लास्ट में देखोगे इनका जो मेम्ब्रेनस पार्ट है इनमें आपको ग्रेना थाइलेकॉइड दिखेगा और एक और थाइलेकॉइड दिखेगा जो एकदम सिंगल ऐसे प्रेजेंट होता है, जो ग्रुप ग्रुप नहीं बनाता है। इसे हम कहते हैं क्या, स्ट्रोमा थाइलेकॉइड, स्ट्रोमा थाइलेकॉइड, या इसका एक और नाम है स्ट्रोमा लैमिली, ठीक है। अब देखिए इस स्ट्रक्चर को अच्छे से देखिएगा, इसीलिए मैंने कहा था कि कुछ नोट्स वोट्स बना रहे हो तो रुक जाओ, ध्यान से सुनो। ये स्ट्रक्चर क्या है, ये अजीब सा दिखने वाला स्ट्रक्चर। ये मैंने क्या किया देखो, जो हमारा ग्रेना है ना उसी को मैंने जूम करके बनाया है। ये जो हमारा यहाँ पे देखो, इसी को मैंने यहाँ पे जूम करके बनाया है। यहाँ पे टोटल अगर आप काउंट करोगे, let me zoom it for you guys, zoom कर दूंगा तो आसान हो जाएगा। कितना यहाँ पे आपको यहाँ पे थाइलो-, अ, ग्रेना थाइलेकॉइड दिख रहा है, एक दो तीन चार। मैंने सिर्फ एक दो तीन बनाया है, ठीक है, समझ जाना, चार क्यों बनाएंगे, तीन ही बनाए हमने, ठीक है। तो देखो ये पहला ग्रेना थाइलेकॉइड, ये दूसरा ग्रेना थाइलेकॉइड, ये तीसरा ग्रेना थाइलेकॉइड, ठीक है। ग्रेना थाइलेकॉइड क्यों, क्योंकि ये सारे थाइलेकॉइड आपस में ग्रुप फॉर्म कर रहे हैं, देखो आपस में एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में है, ग्रुप बनाए हुए, राइट।
और यहाँ पे साथ ही साथ आपको दिख जाएगा स्ट्रोमा लैमिला, ठीक है, स्ट्रोमा लैमिला, ये देखो ये ऐसे यहाँ से जाएगा और ये किसी दूसरे ग्रेना के साथ जाके अटैच हो जाएगा, ठीक है, दूसरे ग्रेना के साथ जाके अटैच हो जाएगा। जैसे ये देखो ना, ये बीच में हमारा स्ट्रोमा लैमिला है और स्ट्रोमा लैमिला क्या कर रहा है, दो ग्रेना को आपस में कनेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पे एक ग्रेना है और ये दूसरा ग्रेना आप इमेजिन कर लो, ठीक, अपना थोड़ा क्रिएटिव बुद्धि का, इमेजिनेटिव बुद्धि का थोड़ा आ, क्या कहते हैं, उपयोग करो। तो देखो ये रहा स्ट्रोमा लैमिला और ये हमारा क्या है, ग्रेना थाइलेकॉइड्स प्रेजेंट है ग्रुप के फॉर्म में। अब आप जब ग्रेना थाइलेकॉइड को देखोगे ना तो आपको दो पार्ट, दो रीजन देखने को मिलेगा। एक रीजन को हम कहते हैं अप्रेस्ड रीजन, ठीक है, जो कि not in touch with stroma. Point को अच्छे से समझेंगे, कोई भी चीज छूटना नहीं चाहिए। देखो आपको पता है, मैं बोल के आया हूँ, थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन का जो अंदर वाला पार्ट है, अंदर वाला पार्ट उसे हम ल्यूमेन कहते हैं, ठीक है। मान लो ये क्या है हमारा एक, एक मान लो ये हमारा एक ग्रेना थाइलेकॉइड है, राइट। इसके अंदर वाले रीजन को हम क्या कहते हैं, ल्यूमेन। ये हमारा दूसरा ग्रेना थाइलेकॉइड, ये हमारा तीसरा, तो ये रहा दूसरा ग्रेना थाइलेकॉइड का ल्यूमेन, ये तीसरा ग्रेना थाइलेकॉइड का ल्यूमेन, ऑलराइट। अब आप देखो एक चीज, जब दो थाइलेकॉइड आपस में कांटेक्ट में रहते हैं ना, तो ये पहला हमारा थाइलेकॉइड है, ठीक है, फर्स्ट थाइलेकॉइड, ये जाएगा ऐसे दूसरा ग्रेना थाइलेकॉइड के साथ ऐसे क्या करेगा, कांटेक्ट में आ जाएगा, ग्रुप बनाएगा, ग्रुप बनाएगा। तो देखो पहला थाइलेकॉइड का निचला वाला हिस्सा और दूसरा थाइलेकॉइड का ऊपर वाला हिस्सा आपस में क्या हो गए, कांटेक्ट में आ गए, ठीक। तो अब ये जो कांटेक्ट में आ गए ना, तो ये इनको हम कहेंगे अप्रेस्ड रीजन। ये देखो, क्योंकि ये जो रीजन होता है ये स्ट्रोमा के टच में नहीं होता, क्योंकि आपको पता है बाहर में क्या है, लिक्विड पार्ट स्ट्रोमा है, स्ट्रोमा बाहर में यहाँ पे क्या है, स्ट्रोमा प्रेजेंट है, ठीक है। तो जो हमारा ग्रेना थाइलेकॉइड का ये वाला रीजन है, इसे हम कहेंगे अप्रेस्ड रीजन, ऑलराइट। और ऊपर में देखो ये वाला रीजन जो कि स्ट्रोमा के कांटेक्ट में है, इसे हम कहेंगे नॉन अप्रेस्ड रीजन, ऑलराइट। जैसे मान लो ये हमारा क्या था, ये हमारा क्या है, ग्रेना थाइलेकॉइड्स है। ग्रेना थाइलेकॉइड्स में से ये एक थाइलेकॉइड इसके अंदर में तो पूरा ल्यूमन होगा, राइट, ल्यूमन होगा, और बाहर की तरफ पूरा का पूरा क्या, स्ट्रोमा प्रेजेंट होगा, ऑलराइट। तो वो रीजन ग्रेना थाइलेकॉइड का जो कि स्ट्रोमा के टच में नहीं है, उसे तो हमने कह दिया अप्रेस्ड रीजन, और वो वाला रीजन हमारे ग्रेना थाइलाकॉइड का, जो कि डायरेक्ट टच में है विथ स्ट्रोमा, स्ट्रोमा के डायरेक्ट टच में, यानी कि एक्सपोज्ड है। ये वाला रीजन देखो क्या है, एक्सपोज्ड, ऑलराइट, तो इसे हम कहेंगे नॉन अप्रेस्ड रीजन। पर क्या ये जो रीजन है जो दूसरे था ग्रेना थाइलाकॉइड के साथ टच में है, कांटेक्ट में है, क्या ये वाला रीजन आप इसे एक्सपोज्ड कह सकते हो? नहीं, ये एक्सपोज्ड नहीं है। लेकिन ये जो सरफेस है ये एक्सपोज्ड है, ये वाला सरफेस इधर वाला ये रीजन ये भी एक्सपोज्ड है, ठीक। चलिए इतना समझे। अब देखिए हमारा जो दो तरह का फोटो सिस्टम होता है हमने पढ़ा है। जब हम Non-Cyclic Photophosphorylation पढ़ रहे थे तो हमने कहा था कि भैया फोटो सिस्टम होता है, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में फोटो सिस्टम होता है जिसके ऊपर लाइट गिरता है, प्रोसेस शुरू होता है, राइट, लाइट रिएक्शन का जो प्रोसेस है Non-Cyclic Photophosphorylation वो शुरू होता है। तो देखिए ध्यान से, फोटो सिस्टम वन जिसका रिएक्शन सेंटर को हम पी सेवन हंड्रेड कहते हैं और फोटो सिस्टम टू जिसके रिएक्शन सेंटर को हम पी सिक्स एटी कहते हैं। दो तरह के फोटो सिस्टम हमने कहा था थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं। तो ये जो हमारा ग्रेना थाइलाकॉइड है ना, ग्रेना थाइलाकॉइड, ठीक है, इस ग्रेना थाइलाकॉइड में जो फोटो सिस्टम टू होता है ना वो हमेशा आपको अप्रेस्ड रीजन में मिलेगा। अप्रेस्ड रीजन में देखिए फोटो सिस्टम टू है और फोटो सिस्टम वन जो होता है ना वो आपको हमेशा नॉन अप्रेस्ड रीजन में मिलेगा, यानी कि एक्सपोज्ड जो सरफेस होता है थाइलाकॉइड का, ग्रेना थाइलाकॉइड का, वहां पे आपको पी एस वन मिलता है और अप्रेस्ड जो रीजन होता है ग्रेना थाइलाकॉइड का वहां पे आपको पी एस टू मिलता है। याद करो पी एस वन और पी एस टू आपस में मिलके जो Non-Cyclic Photophosphorylation है, Non-Cyclic Photophosphorylation है, उसको चला रहे थे। पी एस वन पे लाइट गिरता है, इलेक्ट्रॉन टुचुक से निकल के N A D P plus के पास जाता है, राइट, और फिर पी एस वन का जो इलेक्ट्रॉन गया उसको बैलेंस कौन करता है, पी एस टू करता है। तो देखो ये हमारा ग्रेन, अ, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन है। थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में आपको पता है क्या प्रेजेंट होता है, फोटो सिस्टम प्रेजेंट होता है। तो फोटो सिस्टम टू आपको हमेशा मिलेगा अप्रेस्ड रीजन में और फोटो सिस्टम वन आपको मिलेगा नॉन अप्रेस्ड रीजन में। ऑलराइट, इतना तक I hope आपको सब चीज़ क्लियर हो गया होगा। अब चलो मु-, म-, बढ़ते हैं अगले स्लाइड में, कुछ और बातें हैं उसको भी डिस्कस करते हैं। तो moving on to the next slide. अब देखिए मुझे एक डाउट आया है, I don't know आप लोगों में से किसी को आया या नहीं ये डाउट। डाउट ये है कि ये जो हमारा पी एस वन है नॉन अप्रेस्ड रीजन में देखने को मिल रहा है और P S two appressed region में देखने को मिल रहा है, ऐसा क्यों नहीं कि हमें नॉन अप्रेस्ड रीजन में पी एस टू देखने को मिल जाए या पी एस वन हमें अप्रेस्ड रीजन में देखने को मिल जाए, राइट। क्या कारण है कि पी एस वन ही नॉन अप्रेस्ड रीजन में पाया जाता है और पी एस टू अप्रेस्ड रीजन में पाया जाता है? तो देखो एक क्वेश्चन अगर मैं आपसे करूं, in general which photosystem has to provide electron outside the thylakoid membrane? Outside thylakoid membrane यानी स्ट्रोमा की तरफ, क्योंकि थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन के अंदर तो ल्यूमेन है, ठीक है, और थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन के बाहर स्ट्रोमा है। तो कौन से फोटोसिस्टम को अपना इलेक्ट्रॉन स्ट्रोमा में भेजना पड़ता है? याद करो जब मैं आपको स-, जब मैंने आपको Non-Cyclic Photophosphorylation पढ़ाया था तो मैंने आपको एक बहुत, एक बहुत अच्छी बात बोली थी। बात ये बोली थी कि जब लाइट गिरता है थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे तो भैया जो हमारा थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में पी एस वन होता है, पी एस वन पे जब लाइट गिरा, पी एस वन अपना इलेक्ट्रॉन क्या करता है, एफ ई एस के पास भेजता है, और एफ ई एस वो इलेक्ट्रॉन को एफ डी फेरोडॉक्सिन के पास भेजता है, और एफ एन आर की मदद से यानी कि फेरोडॉक्सिन N A D P reductase की मदद से जो हमारा इलेक्ट्रॉन है वो एफ डी से बाहर स्ट्रोमा में N A D P plus के पास चला जाता है। तो यानी कि जब पी एस वन पे लाइट गिरा, उससे इलेक्ट्रॉन निकला, वो इलेक्ट्रॉन कहाँ चला गया, घूमते फिरते इधर उधर करते करते घूमते फिरते चला गया कहाँ, स्ट्रोमा में। तो P S one, P S one वो फोटो सिस्टम है जिसके ऊपर जब लाइट गिरता है तो अपना इलेक्ट्रॉन एफ ई एस के पास भेजता है, फिर एफ डी, फिर एफ एन आर की मदद से स्ट्रोमा में प्रेजेंट N A D P plus के पास भेज देता है, राइट, एन ए डी पी के पास। तो यही कारण है कि हमारा जो पी एस वन है ना वो नॉन अप्रेस्ड रीजन यानी कि expose surface direct touch with stroma में रहता है, क्योंकि पी एस वन को अपना इलेक्ट्रॉन कहाँ भेजना है, N A D P plus के पास जो कि स्ट्रोमा में प्रेजेंट है। इस यही कारण है कि हमें P S one direct touch with stroma यानी कि नॉन अप्रेस्ड रीजन में देखने को मिलता है, क्योंकि पी एस टू को तो अपना इलेक्ट्रॉन नहीं भेजना स्ट्रोमा में, तो P S two non oppressed region में रह के क्या करेगा, पी एस टू तो अप्रेस्ड रीजन में रहेगा, और पी एस वन से जब इलेक्ट्रॉन जाएगा N A D P plus के पास और पी एस वन को इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तो पी एस टू अपना इलेक्ट्रॉन पी एस वन को देगा, ठीक। तो यही कारण है कि पी एस वन हमें in direct touch with stroma यानी कि non oppressed region exposed surface में देखने को मिलता है, और जो हमारा ये जो पी एस टू है ये नॉन सॉरी अप्रेस्ड रीजन यानी कि not in touch with stroma यहाँ पे देखने को मिलता है, राइट। ऑलराइट, अब देखो, अब आते हैं स्ट्रोमा लैमिली के तरफ, ठीक है, स्ट्रोमा लैमिली। अच्छा, इससे पहले ये देख लो पी एस टू कहाँ पे देखने को मिलता है, नॉन अप्रेस्ड रीजन में। स्ट्रोमा लैमिली के तरफ आते हैं। स्ट्रोमा लैमिली में आपको पी एस वन ओनली देखने को मिलेगा, पी एस टू एब्सेंट होता है। देखिए, जहां पे पी एस वन और पी एस टू दोनों प्रेजेंट होता है वहां पे कौन सा फोटो, photophosphorylation चलता है Non-Cyclic photophosphorylation, ठीक है। जो हमारा ग्रेना थाइलेकॉइड है, ग्रेना थाइलेकॉइड, ठीक है, ग्रेना थाइलेकॉइड जो कि आपस में ग्रुप्स में प्रेजेंट है, जिनमें P S one, P S two दोनों होता है, यहाँ पे चलेगा क्या, Non-Cyclic photophosphorylation. फिलहाल के लिए आपको इतना पता होना चाहिए। चलिए अब आते हैं स्ट्रोमा थाइलेकॉइड पे, यानी कि जो सिंगल प्रेजेंट होते हैं थाइलेकॉइड, इनकी बात करते हैं। स्ट्रोमा लैमेली में आपको सिर्फ पी एस वन देखने को मिलता है, फोटो सिस्टम टू एब्सेंट होता है। तो स्ट्रोमा लैमेली में जितने भी फोटो सिस्टम आपको देखने को मिलेंगे सब पी एस वन होते हैं। Alright, in direct touch with stroma, देखो ये जो हमारा स्ट्रोमा थाइलेकॉइड है यानी कि स्ट्रोमा लैमेली है, देखो डायरेक्ट टच में है स्ट्रोमा के, यहाँ पे पूरा स्ट्रोमा ही तो है लिक्विड पार्ट, ठीक है, डायरेक्ट टच होता है स्ट्रोमा के, डायरेक्ट टच में होता है। और स्ट्रोमा लैमेली में एनएडीपी रिडक्टेस नहीं होता, एनएडीपी रिडक्टेस नहीं होता, यानी कि जब स्ट्रोमा थाइलेकॉइड पे लाइट गिरेगा, ठीक है, स्ट्रोमा थाइलेकॉइड की बात हो रही है, जब इस पे लाइट गिरेगा तो सिर्फ पी एस वन है, ठीक है, पी एस टू तो है ही नहीं, तो पी एस वन जो है वो क्या होगा, एक्टिवेट होगा जैसी स्ट्रोमा थाइलेकॉइड पे लाइट गिरेगा, और पी एस वन अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा। बट, बट क्या ये इलेक्ट्रॉन बाहर जा पाएगा स्ट्रोमा के तरफ? नहीं, क्योंकि मैंने आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात पढ़ाई, पढ़ाई थी जब मैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन पढ़ा रहा था, वो ये कि इलेक्ट्रॉन को एफडी से पी एस वन पे जब लाइट गिरा, इलेक्ट्रॉन निकला एफ ई एस के पास गया और फिर एफ डी के पास गया, और एफ डी से अगर एन ए डी पी के पास जाना है तो यहाँ पे काम आता है फेरोडॉक्सिन एन ए डी पी रिडक्टेस, मगर फेरोडॉक्सिन एन ए डी पी रिडक्टेस है ही नहीं, तो क्या एफ डी से एन ए डी पी के पास इलेक्ट्रॉन जा पाएगा? नहीं जा पाएगा। तो यही कारण है, ध्यान से सुनिएगा, इनडायरेक्ट टच विथ स्ट्रोमा रहता है, यहाँ पे आई है इनडायरेक्ट टच विथ स्ट्रोमा, ठीक है। तो हमारा जो पी एस वन होता है, but P S one of stroma lamellae does not give its electron to stroma. क्यों? क्योंकि स्ट्रोमा लैमेली के पास क्या नहीं है, एन ए डी पी रिडक्टेस नहीं है। तो मैंने आपको एक चीज कहा था, याद करो कि ऐसे थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन जिसमें पी एस वन और पी एस टू दोनों प्रेजेंट है, उनमें तो चलेगा Non-Cyclic photophosphorylation, यानी कि ग्रेना थाइलेकॉइड जिसमें पी एस वन और पी एस टू दोनों प्रेजेंट है, तो इन सब में चलेगा Non-Cyclic photophosphorylation. फिर मैंने आपको कहा था इन सम थाइलेकॉइड्स, कुछ थाइलेकॉइड्स ऐसे होते हैं जिनमें पी एस वन ही होता है सिर्फ, पी एस टू एब्सेंट होता है, ठीक है, तो सिर्फ पी एस वन होता है। ऐसे थाइलेकॉइड में चलेगा क्या, ओनली साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो ये जो हमारा स्ट्रोमा लैमेली यानी कि जो स्ट्रोमा थाइलेकॉइड है ना, इनमें आपको क्या देखने को मिलेगा, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। और जो जो स्टैक में प्रेजेंट है, ठीक है, इनमें आपको मिलेगा देखने को क्या, Non-Cyclic photophosphorylation. ऑलराइट, तो अभी के लिए आपने ये चीज समझा और सीखा, ठीक। वापस से एक बार रिवीजन करा देता हूँ। ग्रेना थाइलेकॉइड, ठीक है, P S one, P S two दोनों देखने को मिलता है। अप्रेस्ड और non appressed region, I hope आपको समझ में आ गया होगा। वो वाला रीजन जो डायरेक्ट टच में है स्ट्रोमा के, उसे हम कहेंगे नॉन अप्रेस्ड। और जो अप्रेस्ड है, दबा हुआ है, किसके बीच दबा हुआ है, देखो दो थाइलेकॉइड जो है, ग्रेना थाइलेकॉइड आपस में कांटेक्ट में है, जिसके कारण से जो ये वाला रीजन है ये स्ट्रोमा के टच में नहीं है। ऐसे रीजन को हम कहेंगे अप्रेस्ड रीजन। यहाँ पे आपको पी एस टू देखने को मिलेगा, ठीक है। अब ऐसे थाइलेकॉइड जिनमें P S one, P S two दोनों है, उनमें क्या चलेगा, Non-Cyclic photophosphorylation, यानी कि ग्रेना थाइलेकॉइड में क्या चलेगा, Non-Cyclic photophosphorylation. और जो हमारे ये क्या कहते हैं स्ट्रोमा थाइलेकॉइड, यानी कि स्ट्रोमा लैमली है, ये वाले थाइलेकॉइड, इनमें क्या चलेगा, इनमें देखो सिर्फ पी एस वन होता है, पी एस टू तो एब्सेंट होता है, और साथ ही साथ N A D P reductase भी एब्सेंट होता है, क्योंकि पी एस वन से ये इलेक्ट्रॉन को अगर एन ए डी पी के पास भेजना है तो यहाँ पे एफ एन आर यानी कि फेरेडॉक्सिन रिडक्टेज काम करता है। लेकिन स्ट्रोमा थाइलेकॉइड के पास, ये जो हमारा स्ट्रोमा थाइलेकॉइड है, इसके पास एन ए डी पी रिडक्टेज होता ही नहीं है, F N R ferredoxin N A D P reductase होता ही नहीं है, तो जो इलेक्ट्रॉन है वो स्ट्रोमा में नहीं जा पाता है, does not give its electron to stroma. Reason, क्योंकि इनके पास एन ए डी पी रिडक्टेज नहीं है। क्या ग्रेना थाइलेकॉइड के पास एन ए डी पी रिडक्टेज है? ऑब्वियसली, तभी तो पी एस वन से इलेक्ट्रॉन एन ए डी पी के पास जा पा रहा है। तो यही कारण है कि ग्रेना थाइलेकॉइड में तो आपको Non-Cyclic photophosphorylation देखने को मिलता है, और जो हमारा स्ट्रोमा थाइलेकॉइड है, इस थाइलेकॉइड में आपको क्या देखने को मिलता है, Cyclic photophosphorylation. तो मैं तब से आपको बोलते आ रहा था ना कि in some thylakoid, in some thylakoid P S one is only present, P S two is absent, और उस थाइलेकॉइड में साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होता है। अब आपको पता हो जाना चाहिए कि वो थाइलेकॉइड कौन से थाइलेकॉइड है। वो थाइलेकॉइड है स्ट्रोमा थाइलेकॉइड, स्ट्रोमा लैमेली वाले थाइलेकॉइड, स्ट्रोमा थाइलेकॉइड, जिनमें सिर्फ पी एस वन है, ठीक है, P S two absent. I hope आपको इतना समझ में आया होगा। चलो moving on to the next slide. चलिए तो अब एक बात सुनिए ध्यान से, बात करते हैं अगर हम स्ट्रोमा थाइलेकॉइड की, तो स्ट्रोमा थाइलेकॉइड में पी एस टू और N A D P reductase absent होता है, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे पढ़ाया, राइट। पी एस टू एब्सेंट होता है और N A D P reductase absent होता है, only P S one is present, सिर्फ पी एस वन प्रेजेंट होता है। तो स्ट्रोमा थाइलेकॉइड में हमेशा ओनली सिर्फ और सिर्फ साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन ही चलता है। इन स्ट्रोमा लैमेली यानी कि इन स्ट्रोमा थाइलेकॉइड सिर्फ हमेशा साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन ही चलेगा, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं ग्रेना थाइलेकॉइड की, तो देखो ग्रेना थाइलेकॉइड में P S one, P S two and N A D P reductase सब प्रेजेंट है, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको एक नोट रखने की बात यह है कि in grana thylakoid both cyclic and non cyclic photophosphorylation occurs. तुम लोग तो हैरान हो गए होंगे कि ये क्या बोल रहा है हरीशु, तब से पढ़ाया जा रहा है कि ग्रेना थाइलाकॉइड में Non-Cyclic photophosphorylation होता है, स्ट्रोमा थाइलाकॉइड में साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन होता है, और अब लास्ट में आके बोल रहा है कि ग्रेना थाइलाकॉइड में साइक्लिक भी चल रहा है। ये कैसे, ये कैसे? तो ये देखो कैसे बताता हूँ, सुनो ध्यान से सुनना, ठीक है। मान लो ये जो हमारा ग्रेना थाइलाकॉइड है, इसके ऊपर लाइट गिरी 690 नैनोमीटर की, 690 नैनोमीटर की एक कंडीशन दे दिया मैंने आपको, एक कंडीशन कि 690 नैनोमीटर की लाइट गिरी है थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे। आपको पता है PS1 और PS2 जो दो तरह के फोटो सिस्टम ग्रेना थाइलाकॉइड में मिलेंगे, राइट। PS1 जो है उसके लिए मैक्सिमम 700 नैनोमीटर की लाइट गिर सकती है, उसके भीतर मतलब मैक्सिमम 700 नैनोमीटर की लाइट तक वो क्या करेगा, अपने आप को एक्टिवेट कर सकता है PS1। और PS2 जो है वो मैक्सिमम 680 नैनोमीटर की लाइट पे एक्टिवेट होगा, यानी कि PS1 maximum P700 यानी कि 700, 700 किस लिए, 700 नैनोमीटर के लाइट को एब्जॉर्ब कर सकता है, और PS2 maximum 680 nanometre की लाइट को एब्जॉर्ब करके क्या कर सकता है, फंक्शन कर सकता है, राइट। बट मैं आपको कह, कह रहा हूँ कि एक कंडीशन है जिसमें 690 नैनोमीटर की लाइट गिर रही है, तो क्या PS2 काम कर पाएगा? PS2 का मैक्सिमम ही है 680। अगर 680 से ऊपर के वेवलेंथ के लाइट को आप गिराओगे तो क्या PS2 काम कर पाएगा? नहीं। क्या PS1 कर पाएगा? ऑब्वियसली PS का तो मैक्सिमम 700 है और 690 तो 700 से कम ही है, तो PS1 काम कर पाएगा। अब देखो PS2 काम ही नहीं कर रहा, सिर्फ PS1 काम कर रहा है ऐसे कंडीशन में। कब? जब सिक्स, 690 नैनोमीटर की लाइट गिर रही है, तो सिर्फ PS1 अगर काम करता है, यानी कि only PS1 is present, अगर सिर्फ PS1 काम करेगा तो क्या चलेगा, तब साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन चलेगा, ठीक है, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो इन ग्रेना थाइलाकॉइड इन जनरल तो हम लोग को पता है कि Non-Cyclic photophosphorylation ही चलता है, लेकिन neet में अगर आपको क्वेश्चन आ गया कि बताओ एक कंडीशन है 690 नैनोमीटर की लाइट गिर रही है तो क्या होगा, तो क्या ग्रेना थाइलाकॉइड में साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन चलने के चांसेस है? तो आप कहोगे हाँ, क्योंकि जब 690 नैनोमीटर की लाइट गिरती है तो फोटो सिस्टम 2 जो होता है वो काम नहीं कर पाता, ठीक है, सिर्फ PS1 काम करता है। और जब PS1 काम करेगा, only PS1, PS1 only, तब क्या चलता है, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो ग्रेना थाइलाकॉइड में साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन भी चलता है, लेकिन उसके लिए एक कंडीशन होनी चाहिए। कंडीशन क्या है ये मैंने आपको बता दिया, ऑलराइट। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गया है, राइट। स्ट्रोमा थाइलाकॉइड क्या होता है, PS2 और NADP reductase दोनों एब्सेंट होते हैं, ओनली PS1 present होता है और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन चलता है।
Grana thylakoid P S one, P S two and N A D P reductase सभी प्रेजेंट होते हैं और in general non cyclic photophosphorylation ही चलता है। लेकिन एक कंडीशन अगर मैं आपको दे दूं 690 नैनोमीटर वाला, तो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन भी चल सकता है ग्रेना थाइलाकॉइड में, लेकिन इन जनरल तो आपको पता होना चाहिए कि इन जनरल तो भैया Non-Cyclic Photophosphorylation चलता है। ऑलराइट, और स्ट्रोमा थाइलाकॉइड में हमेशा हमेशा साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन ही चलेगा, लेकिन ग्रेना थाइलाकॉइड में Non-Cyclic चलेगा और साइक्लिक चलने के लिए एक कंडीशन है जो कि मैंने आपको बता दिया। और यहीं पे मुझे आपको cyclic and non cyclic photophosphorylation के बारे में कुछ बातें जो थी बोलनी थी, वो आई होप आपको समझ में आ गया हो कि मैं क्या बोलना चाहता था। मैं कहता था ना आपको कि non cyclic photophosphorylation thylakoid membrane में होता है। कौन सा थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में होता है? ग्रेना थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में होता है, ठीक है। और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन कहाँ होता है? स्ट्रोमा थाइलाकॉइड में होता है, राइट। याद करो मैं हमेशा कहता था in some thylakoid PS1 is only present, PS1 is functional, PS2 is absent. In those thylakoid cyclic photophosphorylation होता है। क्यों होता है मैंने आपको सब कुछ बता दिया, राइट, क्या कारण है, ऑलराइट। और जो हमारा क्या कहते हैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन है, ये आपको कभी-कभी ग्रेना थाइलाकॉइड में भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन कब? जब 690 नैनोमीटर की लाइट गिर रही है, कंडीशन दे दिया। तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, ऑलराइट। चलो तो यहीं पे लेक्चर होता है समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।